बदलाव, short motivational story in Hindi जिन्गी में बहुत सारे अफसर ऐसे आते हैं जब हम बुरे हालात का सामना कर रहे होते हैं और सोचते हैं कि क्या किया जा सकता है क्योंकि इतनी जल्दी तो सब कुछ बदलना संभव नहीं है और क्या पता मेरा ये छोटा सा बदलाव कुछ क्रांती लेकर आएगा या नहीं लेकिन मैं आपको बता दून हर चीज या बदलाव की शुरुआत बहुत ही बेसिक भिंसे होती है कई बार तो सफलता हमसे बस थोड़े ही कदम दूर होती है कि हम हारमान लेते हैं जिबकि अपनी क्षमताओं पर भरोसा रख कर किया जाने वाला कोई भी बदलाव छोटा नहीं होता और वो हमारी जिन्दगी में एक नीव का पत्थर भी साबित हो सकता है चलिए एक कहानी पढ़ते है इसके द्वारा समझने में आसानी होगी की छोटा बदलाव किसका दर महत्वपूर्ण है एक लड़का सुबह सुबह दोरने को जाया करता था आते जाते वो एक बूई महिला को देखता था वो बूई महिला तालाब के किनारे छोटे-छोटे कच्छूओं की पीट को साफ किया करती थी एक दिन उसने इसके पीछे का कारण जानने की सोची वो लड़का महिला के पास गया और उनका अभिवादन कर बोला नमस्ते आंटी मैं आपको हमेशा इन कच्छूओं की पीट को साफ करते हुए देखता हूँ आप ऐसा किस वजह से करते हो महिला ने उस मासून से लड़के को देखा और इस पर लड़के को जवाब दिया मैं हर रविवारे नहा आती हूँ और इन छोटे छोटे कच्छूओं की पीट साफ करते हुए सुक शान्ती का आनू भव लेती हूँ क्योंकि इनकी पीट पर जो कवच होता है उस पर कच्छता जमा हो जाने की वजह से इनकी गर्मी पैदा करने की इक्षिमता कम हो जाती है इसलिए ये कच्छूओं तैरने में मुश्किल का सामना करते है कुछ समय बाद तक अगर ऐसा ही रहे तो ये कवच भीकम जोर हो जाते है इसलिए कवच को साफ करती हूँ यह सुनकर लड़का बड़ा हैरान था उसने फिर एक जाना पहचाना सासवाल किया और बोला बेशक आप बहुत अच्छा काम कर रहे है लेकिन फिर भी आंटी एक बात सोचे कि इन जैसे कितने कच्छूओं है जो इन से भी बुरी हालत में है जबकि आप सभी के लिए ये नहीं कर सकते तो उनका क्या क्योंकि आपके अकेले के बदलने से तो कोई बड़ा बदलाव नहीं आएगा ना महिला ने बड़ा ही संक्षिप्त लेकिन असरदार जवाब दिया कि भले ही मेरे इस कर्म से दुनिया में कोई बड़ा बदलाव नहीं आएगा लेकिन सोचो इसे कच्छूओं की जिंगी में तो बदलवाव आएगा ही न तो क्यों हम छोटे बदलाव से ही शुरुआत करें दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेर अवश्य करें प्रपया कमेंट के माध्यम से बताइं के यह वीडियो आपको कैसी लगी आपके सुझावों का भी स्वागत रहेगा थैंक्स